चलिए इस वीडियो पे मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि कैसे करके आप अपना गूगल पे से कोई सा भी जो आपका इलेक्ट्रिक बिल है वो पेमेंट करेगा, ठीक है। तो आप कौन सा भी स्टेट से है वो मैटर नहीं करता है। तो सबसे फर्स्ट तो आपको अपना जो मोबाइल फ़ोन में जो गूगल पे है उसको ओपन कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे ओपन कर रखा है। और ओपन करने के बाद इंटरफेस कुछ, कुछ इस प्रकार से आता है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है पे बिल्स करके, ठीक है। तो पे बिल्स पे आपको क्लिक करना है और पे बिल्स पे क्लिक करने के बाद फिर आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल अप करेगा तो नीचे में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का ऑप्शन है, तो इलेक्ट्रिसिटी का ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे काफ़ी सारे जो अलग-अलग स्टेट का वो सारा चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है, जैसे कि असम और अरुणाचल ऐसे करके बेंगलुरु करके काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। तो मैं यहाँ पे अरुणाचल का हूँ तो मुझे यहाँ पे अरुणाचल का करना होगा। तो मुझे यहाँ पे अरुणाचल का दो ऑप्शंस देखने को मिलता है, एक प्रीपेड के लिए है, ये प्रीपेड के लिए है, और एक जो पोस्टपेड के लिए है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मेरा जो है वो पोस्टपेड है, तो मुझे यहाँ पे पोस्टपेड पे आ, सबसे आगे वाला उसको मुझे सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा। तो इनकेस अगर आपका प्रीपेड है तो आप प्रीपेड वाला को सिलेक्ट करेगा, अदरवाइज़ पोस्टपेड है तो यहाँ पे पोस्टपेड को ही सिलेक्ट करेगा, ठीक है। तो उसको सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं जहाँ पे आपको कंज्यूमर नंबर टाइप करना होगा, ठीक है। और कंज्यूमर नंबर टाइप करके फिर अपना नाम दे सकते हैं, नहीं भी देगा तो भी चलेगा। फिर कंटिन्यू पे क्लिक करेगा, ठीक है। फिर अब कंटिन्यू करने के बाद फिर यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से आ जाएगा और यहाँ पे आपका नाम, उसके बाद कंज्यूमर नंबर वगैरह वगैरह जो यहाँ पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको जब फर्स्ट टाइम कर रहा होने से यहाँ पे लिंक का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आपको लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। तो लिंक पे जैसे ही क्लिक करेगा तो वो आपका यहाँ पे गूगल पे पे लिंक हो जाएगा। तो नेक्स्ट टाइम से आपको डायरेक्ट यहाँ पे आके पे करना रहेगा। तो यहाँ पे आपका जो बिल पे का ऑप्शन है वहाँ पे आ गया है। उसके बाद जितना आपका बन रहा है वो सारा चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो पे बिल का ऑप्शन पे आपको बस क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करके फिर आपका जो पेमेंट है जितना भी बन रहा है उसको यहाँ पे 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 क्लिक करके जो भी है आपका उसको आपको यहाँ पे डायरेक्ट पे कर देना है, ठीक है। तो प्रीपेड वाला को जब आप करेगा तो प्रीपेड वाला का जो पेमेंट हो जाने के बाद फिर प्रीपेड वाला में मीटर में कुछ डालने वाला नंबर होता है वो आपका ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे आपको देखने को मिल जाता है। तो वहाँ से आपको प्रीपेड का उसको देखना है, ठीक है। प्रीपेड में कुछ नंबर्स आपको मीटर का नंबर डालना पड़ता है, तो वो आपको ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे आपको देख के मिल जाएगा। और पोस्टपेड पे वो सारा चीज़ ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है। तो पे कर देगा तो आपका हो जाएगा।